अब हमारा next question कर रहा है कि 573 Kelvin को degree Celsius, degree Fahrenheit और यूमर में convert करना है ठीक है तो हमारा दिया गया reading Kelvin में है और हम लोग यह जानते हैं इस बात को Now, अब हम लोग को सबसे पहले degree Celsius में निकालना है तो degree Celsius minus 0 by 100 minus 0 कर देंगे और यहां 573 minus 273 by अफ हम लोग डायरेट करेंगे 100 ठीक है 100, 100 खतम हो जाएगा यहां degree Celsius में आ जाएगा और 573 में से 273 गया तो कितना बचेगा 300 और यह हमारा degree Celsius मन सब्सक्राइब कोई विक्कत I think नहीं होगा उसके बाद हम लोग solve करेंगे फर्दर degree Fahrenheit में तो degree Fahrenheit माइनस 32 by 180 कितना होगा फाइव सेबंटी थ्री माइनस 273 बाइव हंड्रेट वन सुनिया वन सुनिया वैसे हम लोग कर देंगे डिग्री फॉरन नाइट माइनस 32 बराबर 9 by 5 times कितना हो जाएगा 305 से इसको कर सकते न 5 सीज़ा 309 सीज़ा 54 540 प्लस इधर से 32 प्लस में आ जाएगा डिग्री फॉरन है अब यहां से हम लोग ने अपने रेडिंग को डिग्री फॉरन हैट में भी निकाल लिया क्या आ जाएगा 572 डिग्री फॉरन ने ठीक है अब हम लोग रेडिंग हमको र्यमर में निकालना ते हम लोग रियूमर में जानते हैं चिका माइनकी थियूर प्लस दैक है ठीक है तो यहां देखिए तो रियूमर में आ जाएगा क्या थ्री गुने एट्टी यानि टू फॉर्टी रियूमर ठीक है आगे हम लोग और क्वेस्टन्स प्रैक्टिस करने वाले हैं फिर मैं आपको भी दूंगा प्रैक्टिस करने के लिए थैंक यू